Hello everyone, welcome once again to Education Rise. हम देख रहे हैं political science class 12 के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। सबसे पहले हम खंड अ वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्धोत्तर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रमुख विशेषता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है एक ध्रुवीय विश्व राजनीति, द्विध्रुवीय राजनीति, बहुध्रुवीय राजनीति और उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो चूंकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रमुख विशेषता एक ध्रुवीय विश्व राजनीति हो गई थी, क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो शीत युद्ध का दौर था और शीत युद्ध का दौर जब समाप्त हुआ तो उसके बाद में सोवियत संघ के विघटन के बाद विश्व में एक ध्रुवीय राजनीति स्थापित हो गई थी। ठीक है, याद रखिएगा, शीत युद्ध के बाद जो है वो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एक ध्रुवीय राजनीति स्थापित हो गई थी। नेक्स्ट है, शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक क्या थी? ऑप्शन एक बर्लिन की दीवार का खड़ा किया जाना, ऑप्शन बाय है बर्लिन की दीवार का गिराया जाना, हिटलर के नेतृत्व में नाजी पार्टी का उदय, या उपयुक्त सभी। तो सही जवाब है ऑप्शन अ, बर्लिन की दीवार का खड़ा किया जाना शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक थी। नेक्स्ट तीसरा प्रश्न है, दक्षिण एशिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? दक्षिण एशिया में सिर्फ एक तरह की राजनीतिक प्रणाली चलती है। ऑप्शन ब है बांग्लादेश और भारत ने नदी जल की हिस्सेदारी के बारे में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ऑप्शन स है साफ्टा पर हस्ताक्षर इस्लामाबाद के बारहवें सार्क सम्मेलन में हुए। और ऑप्शन the है दक्षिण एशिया की राजनीति में चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन एक कि दक्षिण एशिया में सिर्फ एक तरह की राजनीतिक प्रणाली चलती है, ये कथन गलत है, बाकी सारे कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन अ एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे, वन नाइन्टी थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान ने भारत पर अब तक कुल कितनी बार हमला किया है? तो इसका सही आंसर है पाकिस्तान ने अब तक भारत पर कुल तीन बार जो हमला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानवे पर हस्ताक्षर किए और इसका अनुमोदन कब किया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन स, भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पर दो हज़ार दो में हस्ताक्षर किए थे और इसका अनुमोदन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश का निर्माण किस वर्ष हुआ? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ इकहत्तर का जो युद्ध हुआ था उसमें बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में उभरा था। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है, ए के गोपालन किस राज्य के प्रमुख कम्युनिस्ट नेता थे? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन the, Kerala के प्रमुख नेता थे ए के गोपालन। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में संचार मंत्री कौन थे?
तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ब, रफ़ी अहमद किदवई स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में संचार मंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, पहली पंचवर्षीय योजना का मूल मंत्र क्या था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन स, धैर्य। पहली पंचवर्षीय योजना का मूल मंत्र था धैर्य, धीरज। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन स, यह महिलाओं द्वारा शुरू किया गया शराब विरोधी आंदोलन था, ये गलत है। बाकी इसके बारे में सही है कि यह पेड़ों की कटाई रोकने का एक पर्यावरण आंदोलन था। दूसरा है कि यह पारिस्थितिकी और आर्थिक शोषण संबंधी आंदोलन था। और तीसरा है कि यह स्थानीय निवासियों द्वारा अपने प्राकृतिक संसाधनों पर नियंत्रण स्थापित करने वाला आंदोलन था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी की मृत्यु के पश्चात प्रधानमंत्री किसको चुना गया? तो इसका सही आंसर है नरसिम्हा राव को प्रधानमंत्री बनाया गया था। अब हम करेंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले क्वेश्चन आंसर्स। शीत युद्ध से की होड़ और हथियारों पर ये दोनों ही प्रक्रियाएं पैदा हुई। तो शीत युद्ध से हथियारों की होड़ पैदा हुई और साथ ही साथ हथियारों पर नियंत्रण भी जो है वो करने की कोशिश की गई, ये दोनों ही प्रक्रियाएं पैदा हुई थी। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सोवियत संघ का राष्ट्राध्यक्ष जो है वो कौन था? तो जोसेफ स्टालिन जो है वो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सोवियत संघ के राष्ट्राध्यक्ष थे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में अमेरिका का मताधिकार कितना है? तो ये सोलह दशमलव पाँच दो प्रतिशत मताधिकार जो है ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में अमेरिका का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी पाकिस्तान को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो इसे बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मछुआरों की संख्या के लिहाज से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। और <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1980 के दशक के आखिर के वर्षों में देश की राष्ट्रीय राजनीति में उदय हुआ था, मंडल आयोग का उदय हुआ था। और अब है लघु उत्तरात्मक प्रश्न। नेक्स्ट है पहला, शीत युद्ध का संबंध किन दो गुटों से था? तो शीत युद्ध का संबंध अमेरिका के नेतृत्व में पूंजीवाद गुट और सोवियत संघ के नेतृत्व में साम्यवादी गुट से था। भारत नाटो या सीटो का सदस्य क्यों नहीं बना? लिखना है क्योंकि भारत गुट निरपेक्षता की नीति में विश्वास रखता था, इसलिए भारत सीटो या नाटो का सदस्य नहीं बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोर्बाचोव सोवियत संघ के राष्ट्रपति किस वर्ष बने? तो लिखना है कि उन्नीस सौ पिचासी में गोर्बाचोव सोवियत संघ के राष्ट्रपति बने थे। रूस के पहले चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? तो लिखना है कि बोरिस येल्त्सिन पहले चुने गए रूस के राष्ट्रपति थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहवें दक्षेस सम्मेलन में किस संधि पर हस्ताक्षर किए गए? तो लिखेंगे कि मुक्त व्यापार संधि पर हस्ताक्षर जो है वो हुए थे बारहवें दक्षेस शिखर सम्मेलन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के सिद्धांत को अपनाकर सर्वप्रथम चुनाव हुए थे? तो मणिपुर में ये चुनाव हुए थे। भूमि सुधार से क्या अभिप्राय है? भूमि सुधार से अभिप्राय है भूमि के स्वामित्व का पुनर्वितरण करना। और अगला क्वेश्चन है, जे सी कुमारप्पा का असली नाम क्या था? तो जे सी कार्नोलियस इनका असली नाम था। हरित क्रांति से किन राज्यों के किसानों को फायदा हुआ? तो लिखना है कि हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश के किसानों को हरित क्रांति से सर्वाधिक फायदा हुआ था। नेशनल फिश वर्कर्स फोरम ने केंद्र सरकार से पहली कानूनी लड़ाई कब लड़ी थी? उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने जो है वो पहली लड़ाई लड़ी थी। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय दलीय व्यवस्था का वह कौन सा रूप है जो राजनीतिक अस्थायित्व और अवसरवादिता को जन्म देता है? यह है राजनीतिक दल बदल। और अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों के ध्रुवीकरण के प्रमुख बाधक तत्व क्या हैं? तो आप लिखेंगे कि विचारधाराओं की भिन्नता राजनीतिक दलों के ध्रुवीकरण के प्रमुख बाधक तत्व हैं। तो ये था हमने एक महत्वपूर्ण वीडियो जो क्वेश्चन आंसर्स लिए, और इसी प्रकार के वीडियोस आपको नेक्स्ट मिलते रहेंगे। और शाम को रहेगी आठ बजे हमारी लाइव क्लास, ज्वाइन करना ना भूलें। Thank you very much.